Shah Rukh Khan की आने वाली फिल्म dunki के लिए कलाकारों का वेतन चर्चा का विषय बना हुआ है। जैसा कि प्रशंसक 22 दिसंबर को फिल्म की रिलीज का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, कलाकारों की कमाई के बारे में खबरें आई हैं। प्रारंभ में ऐसे दावे थे कि Shah Rukh Khan dunki में अपनी भूमिका के लिए 100 करोड़ भारतीय रुपए चार्ज कर रहे थे। हालांकि नवीनतम रिपोर्टों से पता चलता है कि अनेकी वास्तविक कमाई कम हो सकती है, हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि नहीं की गई है। यहाँ dunki कलाकारों के लिए रिपोर्ट की गई फीस का विवरण दिया गया है। एक, कहा जाता है कि मुख्य भूमिका निभाने वाले Shah Rukh Khan फिल्म में अपने काम के लिए लगभग 28 करोड़ रुपए कमाते हैं। दो, फिल्म के एक एनी प्रमुख अभिनेता Vicky Kaushal कथित तौर पर अपनी भूमिका के लिए 12 करोड़ रुपए लेने के लिए तैयार हैं। तीन, बोमन ईरानी, जो निर्देशक राजकुमार हिरानी के साथ अपने सहयोग के लिए जाने जाते हैं, dunki में अपनी भूमिका के लिए 15 करोड़ रुपए चार्ज कर रहे हैं। चार, अपने कॉमेडी कौशल के लिए जाने जाने वाले सतीश शाह की कमाई 7 करोड़ रुपए बताई गई है। पाँच, तापसी पन्नू, जो फिल्म के कलाकारों का हिस्सा है, को अनेकी भूमिका के लिए 11 करोड़ रुपए की महत्वपूर्ण राशि मिलाने की उम्मीद है। गौरतलब है कि फिल्म के पहले टीजर की गुणवत्ता को लेकर कुछ विवाद है, साथ ही इसके दृश्य प्रभावों वीएफएक्स की आलोचना भी हो रही है। वीएफएक्स संबंधी चिंताओं के बावजूद प्रशंसक अभी भी फिल्म का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसमें Vicky Kaushal और तापसी पन्नू भी होंगे।